हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं CVA Cerebro Vascular Accident. तो हम मेनली बहुत दिन के बाद आए हुए हैं यूट्यूब पे। तो आज हम एक टॉपिक लेकर आए हुए हैं cerebrovascular accident जो होता है, जो आप लोग देखे होंगे छोटा मोटा एक्सीडेंट होता है, उसमें ब्रेन पे क्या इफेक्ट पड़ता है उसके बारे में हम आज डिटेल्स में बताने वाले हैं। एक्सीडेंट होता है ना तो ब्रेन पे चोट लगता है, चोट लगने के बाद क्या क्या हो सकता है ब्रेन के अंदर, ठीक है, stroke जो होता है, हेमोरेज होता है, उस सब के बारे में आज बताने वाले हैं, ठीक है। तो एक छोटा सा ही वीडियो रहेगा, लेकिन उसमें हम एक्सीडेंट से लेकर ट्रीटमेंट यानी सिम्टम्स विम्टम्स उसका ट्रीटमेंट भी हर चीज़ बता देंगे इसमें, ठीक है। तो क्या होता है समझते हैं। देखिए, जो सीवीए जो है ना, उसमें cerebro spinal cerebrovascular accident में ब्लड का फ्लो जो होता है ना रुक जाता है, यानी ब्रेन में, ठीक है। The loss of blood flow to the part of brain, ठीक है, to the part of the brain which damage brain tissue, ठीक है। जब हमारे ब्रेन में ब्लड का मतलब नहीं होगा, ठीक है, फ्लो नहीं होगा ना, जब मेरे ब्रेन में ब्लड का फ्लो नहीं होगा तो मेरा ब्रेन का जो भी टिश्यू है ना, ब्रेन टिश्यू डेथ करने लगेगा, डेथ करने लगेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास ना न्यूट्रिएंट्स पहुंचेगा ना ऑक्सीजन पहुंचेगा, तो वह क्या करेगा, ब्रेन टिश्यू डेथ करने लगेगा। उसको क्या बोलते हैं हम, ब्लड धीरे धीरे ब्लड क्लॉट होने लगेगा, इस्चेमिया होने लगेगा, ठीक है, लॉस ऑफ ब्लड फ्लो के कारण। आइए, सीवीए जो होता है cerebrovascular accident कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है cerebrovascular accident, एक होता है इस्चेमिक और एक हेमोरेजिक। इस्चेमिक क्या बोलते हैं, इस्चेमिया जैसे लॉस ऑफ ब्लड फ्लो हो जाता है इन द ब्रेन, उससे क्लॉटिंग व्लॉटिंग भी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे loss of blood flow in the brain tissue, वहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्लड का क्लॉटिंग होने लगेगा, उसको उससे क्या हो जाएगा, इस्चेमिक सीवीए हो जाएगा। एक हेमोरेजिक सीवीए होता है, जो हमारे ब्रेन है, जब एक्सीडेंट होता है तो इंटरनल ब्रेन में क्या होता है, इंटरनल ब्लीडिंग होने लगता है, इंटरनल यानी रक्त का स्राव होने लगता है, जिसके कारण क्या कोई ब्लड वेसल्स जो होता है ना रप्चर कर जाता है, जिसके कारण इंटरनल ब्लीडिंग होता है, ठीक है, अपना ब्रेन में। तो इसका जो हेमोरेजिक होगा, इसका जो डेफिनेशन होगा, internal bleeding due to rupture of blood vessels in the brain. Brain में क्या होता है, ब्लड वेसल्स टूट जाता है, जिसके कारण इंटरनल ब्लीडिंग होता है, जिसको हम हेमोरेज बोलते हैं, इसको हेमोरेज बोलते हैं, ठीक है। तो आइए इसका सिम्टम्स, यानी जब एक्सीडेंट होगा तो हमको कैसे पता लगेगा कि इसको सीवीए हुआ है, ठीक है, कैसे पता करेंगे पेशेंट का। देखिए पेशेंट को डिजीनेस होगा, नंबनेस होगा, वीकनेस। डिजीनेस मतलब चक्कर रहेगा पेशेंट को, ठीक है, वोमिटिंग वगैरह होगा, चक्कर आएगा, वोमिटिंग आएगा, ठीक है, वोमिटिंग होगा। नंबनेस का मतलब होता है उसको मतलब जो है ब्रेन होता है ना उसके तरफ सून पड़ जाना, सूना सूना टाइप का हो जाएगा, सून हो जाएगा, वीकनेस कमजोरी लगेगा उसको, ठीक है। ये सिम्टम्स हो गया, इससे पता लग जाएगा, ये लक्षण हो गया। आइए ट्रीटमेंट क्या होता है। ट्रीटमेंट में हम लोग जब ब्लीडिंग हो रहा है तो एंटीकोगुलेंट देंगे। एंटीकोगुलेंट में क्या देंगे, क्लॉटिंग हो रहा है ब्लड का तो वारफारिन देंगे, हेपेरिन देंगे एंटीकोगुलेंट में। और एंटीप्लेटलेट्स में देंगे स्पाइडोग्रियल और एस्पेरिन देंगे। और टीपीए टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर में देंगे स्टेटिन, परवास्टेटिन, सिम्बास्टेटिन, ठीक है। और उसके बाद इंटर एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग देंगे, जैसे ऐसे inhibitor, beta blocker, calcium channel blocker, ये सब दे सकते हैं। तो ये रहा छोटा सा टॉपिक है जो बहुत कम देर में आपको पूरा कंसेप्ट बता चुके हैं। तो वीडियो, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you, all the very best.